मांगी नावे नखे बटे राणा पाउं बढ़ा देते हैं इनका पक दो बड़ा विशाल हैं बोले ऐसा भगवान नहीं किया गों भगवान जानते हैं उपर सूरज तपत करारे और साखी में बाबा लगत हमारे नारी हाथ किमी गहें गुसाई अदोस देत सब लोग लुगाई यह विचारी मन में अनुमाना अ मांगी नावे न केवत अगला भाव प्रभुपद ते गंगा प्रगटानी और कन्या संभगवन में मानी धर्म धुरीन जन्म प्रभु केरो कन्या रूप गंग को हेरो किमी नाग है मन में अनुमाना अ मांगी नावे न केवत अगला न केवत अगला भाव अब सुनो खरारी, अगर एक बात में बतावें, काठ की नाव नारी जो होई, तो दुई पत्नी मुरी ख्वारी हुई, दो पत्नी आउ जाएंगा अगर उली नहीं, इसलिए केवट कहें, अब सुनो खरारी, तुमरे ओ घरे तीनी महतारी, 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 तुमरे तीनी महतारी, तु प्रशंग बड़ा विश्त्रित है संग्षेप में करते हैं अब तो अधकमल धोई चड़ाई नावन नाद उतराई जहों जब ऐसा उसने कहा तो सुन के वट के बेन प्रेम लपेटेट पटे बियसे करूना एन चिते जान की लखन तन और कुछ से कहा अपपर पखार लो लागा चरन शरूत पखारन लागा बड़े प्रेम से चन पखारे पद पखारी जल पान करिया पुसहित परिवार फितर पार करी प्रभुएं पुनि मजद गय उलई पार सियावर राम चर्प चिद्रेगे मुद्रिका नहीं लिए भक्तिका वर्दांदिया भगवान ने व रिशियों पर गरबागाई पंच्वटी में निवास किया रक्षा स्वस्य वेक्रत रूप मसुद्ध भुद्धे तस्या खर त्रशिर दूशन मुख्य बंधोन जगने चतुर्द ससास्रम पारेडियम कोदंड पानी रठमान वाचक्रच्रम भगवान में वहां रहते भगवान विराविकलनर की भागजान की खोचते वे चले इधर जटायू युद्ध करके मना सन्द पड़ा था भगवान ने उस जटायू गीध को वर्दे से लगा लिया जिसने परोगकार के युद्ध में प्राणों की बाजी लगा दी है परनारी की रक्षा में जिसने प्राण छोड़े हैं ऐसे परोगकारी जटायू को भगवान ने गोद में ले लिया जटायू समाथ का दिव्यों आरण जो जो नारी की रक्षा में नारी के सम्मान में प्रान तक दे देता है ऐसा जटायू नारी सम्मान का रक्षक जटायू परोबकारी है प्राया लोग दूसरे की लडाई में सहयोग नहीं देते धर्म की लडाई न्याय अन्याय की हो तो न्याय का साथ नहीं देते अन्याय के विरुद्ध नहीं लड़ते हैं जतायिव थीपलधा विरुद्ध उठाइभादा उठाई रावन से सुग्रिव बेक्ट जो वह बेक्ति है कि अन्यायदेकर लेख कर मोगमा लेता है सीताहरन देखकर के बोला नहीं शुग्रिव झतायिव व्राण दे दिया है। किन दयाल को देखिके आज भई करुना तिहारी गीद को गोद मेरा थी क्रपानी धी नेन सरोजन में भरे बारी बारही बार सुधारत पंख जटायू की धूरी जटान सो जारे जटाओं सो जटायू की धूल को जाड़ा है उसे परमपर दिया है शिविरी पर कृपा की नौधा बक्तुदी शुग्रिव से मित्रता बाली का बद फिर शीता निवेशन लंका दहिन और इसके बाद में फिर शेत बंद्व रामेशुरं की स्थापना शकुल रामन का विनास और फिर बिविशन को राध्य सीता की पुना प्राप्टी अयोध्या पुन्रागयमन आदवुराम तपो बना दिगमनम हत्त्वाम्रिगह कांचनम वैदेही एक श्लोगन को गड़ते हैं आदवुराम तपो बना दिगमनम हत्त्वाम्रिगह कांचनम वैदेही हरनम जटायु मरनम शुग्रीवशं भासन बाली निरदलनम समुद्रतर्नम लंका पुरीदाहनम पश्चाद्रामन तुम्बकर्णहननम एतध्विरामाजनम त्रेतायाम बरतमानायाम कालाह कृतसमो भवत रामे राजनी धर्मगे सर्वभूत शुखावे त्रेता में शत्यू त्रेता भई सब यूकी करनी त्रेता में शत्यू गा गया राम जी को सिंगा संपर बैठाला और तिलकिया राम राज बैठे त्रलू का हर्शित भई गए सब सोका गाईए अरे रागो अवध बिहारी राजा राम शीतारा रागो अवध बिहारी राजा राम राजारा ये रागो अवध बिहारी राजारा राजारा रागो अवध बिहारी राजारा राजारा रागो अवध बिहारी राजारा राजारा आए राम करे नहीं देरे, कहलाए अब तारी सितारां, कहलाए अब गलापी राम सितारां, राघव अब दिहारी राजारां, राजारां राजारां, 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 रा धन नहीं था जो अस्पताल नहीं बनवाया, अस्पताल इसले नहीं बनवाया, क्योंकि कोई बीमारे नहीं था, जरूरत नहीं थी अस्पताल की जरूरत नहीं है, अवो शिक्ता अविश्कार की जन्मी है, अस्पताल की जरूरत नहीं थी, क्योंकि अल्प अम्रत्यू नहीं क बनर करही परस परप्रीती और चलही सधर्म निरत सुर्तिनीती बयरन करका हूशन कोई राम प्रताप विशमता खोई गईया मैया के पास जाए जब चाहो दूदु लेलो लताबी टप मांगे मधु चुमही अनभायती धेनु पैश्रवही मागेब आरिद देहिजल रामचंदर के राक हैंए Sayur Surely, R나म जी के राज़े मैं इसकुने राज़नीथ के कितने चनड होते हैं इसकॉल कोनnicas सुछम दर्ण भेल कावान भगवान नाम के लाजमने राज्रीत के दोक्रण काल पिए वह थे खर TP लोग्दंड को बूल गए डंड किसी को दिया नहीं जाता था क्योंकि कोई दंड वाला कामें नहीं करता था है सबस्वादीन थे है सबस्वादीन थे वहां पर विवस्था की जरूरत नहीं थी अब यहां इतने इतने हजारों सुन। यहों बड़े शांत। बेख़ें कोई आकर कह दे हैं कि सांतर हो तो लोग कहाँ कि तुम 51 है यहांasanतरहो कहना लएथर जरूनों नही है। यहां अवालेंटीयर जरून्ट नही है यहां बालेंट यही जरून्ट॥ Cheeseello या सब्स्वायमित उनwości में सानता है एक वस्था से नहीं है तो लंद सनाफ्ट हुगए अब लोग भूल गए तो भगवानमेका दन्ड आ ड्नंद बना रहे शब्द पोश पैसे तो संयासीओं के हाथे दंड रूहाँ दंड केवल जती मने संत दंड जतिन कर भेद तानर तकनरत समाज मागे बारिद देही जल राम चंदर के राज ऐसा सुन्दर राम राज्य ग्याराजार वर्षुगा भगवान स्वधाम पदारे हैं समय भूलिये राजा राम चंदर की सब्लोगों आयो ध्याना धगी और भक्तो अब नौम इसकन्द पुरुण हुआ तो दसमद इसकन्द प्रार्म हुआ तो महारा स्री परिक्षिजी श्वयम बोले राज्य वाज्य वैसे प्रतेक इसकन्द में शुक वाज्य शुक देव बोलते थे लेकिन दसम इसकन्द में राजा परिक्षिद बोले क्या बोले आप ध्यान से सुने कथितो वंश विश्विष्टारो भवतासो मसूर्ययो राग्यां चोभेवन्शया नाम शरितं आपके पावन मुखार गुंद से हमने शुविष्व द्रवन्श के सुन्द राजाओं की कथा सुनी अब हम सुनना चाहेते हैं यदोश्य धर्म शीलश्य नितराम निशत्तव तत्रां से नावतिर नश्य विश्व और विर्यान इंसंशाना भग्मान ने दुबंश में कै कैसे उतार लिया नारेन ने कैसे दुबंश में उतार लिया कौन-कौन सी लिलाईं की वहम सुनना चाहेते हैं निब्रत्त तरसई रुपगी एमानाग भबवु सधाग श्रुत्रमनो भिरामातो कवुत्तमस्लोग कवुत्तमस्लोग गुणान अबादातो पुमान विरध्यत बिनापशुगनातो जिनकी समस्त लोकी कामने पुर्ण हो गई है कोई इच्छा नहीं देगे ऐसे महापुरुषों ने भगवान कृष्ण का चरित्र कहा है ऐसे प्रमन्स ने भगवान कृष् इसे भगवान की कथा अच्छी नहीं लगती है राजाने प्रश्ण किया इतनी अम्रित मही इतनी महान पापनाशिनी कथा ऐसा भी क्या कोई संसार में हैं जिसे प्रश्ण नहीं लगते हो तो स्वयम राजाने का माराज हमें तो वो पशुगन लगते हैं होंगे जिने कथा अच्छी नहीं लगती होगी संसार के विशयी मनुरण्यन अच्छे लगते होंगे कथा अच्छी नहीं लगती होगी वो पशुगन है आत्म घाती है अपनी आत्मा को मार रहे हैं ते जड़ पर जीव निजात्मक घाती, और जिन नहीं नरगूपति कथा शुहाति, सबको अच्छी लगती है, उन्हें अच्छी नहीं लगती हैं, जिन पर पाप चड़े हैं, भोजन, मिष्ठान, पक्वान, फल, मेवा, जिन अच्छी लगती हैं, लेकिन जो बीमार है उसे अच्छी तुलशी पूरब पाप से हरी चर्चान सुहातो और जैसे ज्वर के ज्वर से भूख विदा हुई जातो तो कथा तो सबको प्री है महराग भगवान कृष्ण की वो फावन कथा सुनाओ पिता महामे समरे मरंज येईर देवप्रताद्यास्तिर थैति निंगी लगी दुरत्यम कौरब सैन सागरम कृत्वात्र नवत्स पदस्म यत्रवाह मारत हमारी पितामा पांडो गण कौरब की शेना रूपी शागर के बीच फस गए थे उसमें भीषम पितामा जैसे बड़े बड़े तिविंगिल मगर मच्छ हमारी पुरुखों का बक्षन करना चाहेते थे प्रास्त करना चाहेते थे लेकिन आनद कंद मादों कुंद ब्रचन घंद शाम शाम सुंदर अगमान कृष्ण की कृपा कटाक्ष से मारे पुर्खे कौरवों की सेना को ऐसे पार कर गए गौवत्स पदम जैसे गाय के बचड़े के खुर के गढड़े को कोई बालक लांग जाए ऐसे ही पार कर गए थे उनक नहिया की कथा सुनाओ द्रवनस्त विप्लुष्ट मिदम दंगम संथान भीजम कुरुपांडवादा जुगोप्यकुक्षिम गतात चक्रो मातुष्च में यहाँ शरनम गताया है जिससे मैं स्वस्थाम आपने ब्रम्हास्त्र से मुझे गर्व में ही मार देना चाहता था मेरी मा उत्तरा जब भगवान की शरन में गई तो भगवान ने अंगूठे के बराबर चत्रवु स्वरु बनाकर मिया के गर्व में प्रिविश कर भी रक्षा जी जिन उने गर्व में हमारी रक्षा जी थी उन भगवान की कथा हम सुनना चाहे थे अनंदकत भगवान कृष्ण की कथा और वह बल्राम की कथा रोहिन्यास्तनेया प्रुप्टो रामाहसंक रश्णत्प्वया जो महराज स्युशार उतार है वह बल्राम भी उनकी कथा सुनना चाहे थे किस प्रकार से देवक्या गर्व शम्मंदा कुतो देहंतरम बिना बिना देहंतर के गर्भांतर कैसे हो गया महराज रोहिनी मिया के गर्व में कैसे पधारी वह कथाम सुनना चाहे थे नई शात दुस्ता च्छनमाम तक्तो अदम पिबाधते पिबंतं पन्खाम भोज अच्चुतं हरी कथाम अब्रेतं आपके मुखारविन्द से बग्मान की कथा सुनते शुनते ना हमें भूंख लग रही है ना प्यास नज़ए हम तो आपके मुख से हरी कथा का अमर्थ प पहेवं निशम्न भ्रगुनंदन साधुबाद बैयास की सभगवान अथ विष्णुरातं प्रत्यर्च त्रष्ण चरितं कलिकल्मशगनं व्याहरत मारवत भागवत अप्रधाना महराज स्रीशुकदेव जी ने जब सवना राजा के मुख से तो महराज स्रीशुकदेव जी बड़े प्रशन वे राजन्त भंड़ने हो जो तुम्हारे एढ़दे में भगवान क्र्ष्ण की कथा का भाओ जागा है तो में साधवाद देते हैं आशिर बाद देते हैं वो जो भगवान की कथा सुन्ते हैं शंकर जी निरलेप हैं लेकिन जब पार्भुती जी ने कथा सुन्ने की जिग्यासा की तो भगवान शंकर ने दो वार दन्य वाद दन्य धन्य गिरिराज कुमारी नहीं कुम समान उपकारी नहीं की तो मैं समान उपकारी उचे हुरगोपति पथा प्रशंगा उचे रगवपति प्रशंगा जकललोक जग्रपावनी गंगा यह गंगा है नाने वाली भी तरते हैं नाने वाली भी तरते हैं आयोजग भी तरते हैं, शुरता भी तरते हैं, और वक्ता भी तर जाते हैं, ऐसी दिव्य कथा, तब कथामृतम प्रत्पजीबनम, कभी रिडितम, कलमसापहम, श्रमनमंगलम, श्रीमदादतम, वविग्रणन के ते पूरिदा जना, जो इसका प्रचार प्रशार करते हैं, कथा का प्रशार करते हैं, वो सबसे बड़े दानी है, ऐसी मानता, तो भक्तो महराज श्री शुकदेव जी बुले राजन, शम्मेके ब्यवस्तिता बुद्धी तवराजर शिशत्तम, वाशुदेव कथायांते, एद जाता न इस्ठी की रथी, जाजित नमारी बढ़ी आने था संसार के लोग संसारिक्ता में पढ़े रहते हैं, कथा से बजचित हो जाते हैं, धन्य है तुमारी बुद्धी जो भगवान की कथा में रहे हैं। वाशुदेव कथा प्रस्नहां पुरुशांत्रीनि पुनाति ही वक्तारं प्रच्छकन्षोत्तंतत्त्त पाद शलीलंग व्यथां भगवान की किता सुपने से वक्ता, सुरता और परिक्षित शित तिनों ही मुक्त हो जाते हैं जैसे गंजला जी पवित्र करती है, जैसे कथा भी पवित्र करती है, महराशुक देव जी कहते हैं द्वापर का मध्यामतर आ गया भव मिर द्रप्त अंदर पव्याज दैत्यानी के सता युताई आक्रांता भोरिभारेन ब्रम्हानम शरणम यजुक जापर का मध्यामतर आ गया और राक्षस उत्पन होने लगे, राजाओं के वेश में राक्षस दैत्य उत्पन होने लगे चार और त्रेता वाला परिकरा गया रावन और कुम्मकरण के उतार, शिशुपाल और गंतबक्र चंदेरी में उत्पन हुए दमघोष नंदन के रूप में मगद में जरासंद हुआ और मधुरा में कालने में नामकर आक्षस ही उग्रशेन का पुत्र बन कराया कंस कंस के रूप में उत्रित हुआ इलवलवलवल साल विदूरत नाना प्रकार के देखत उत्पन हो गये और पापा चार करने लगे धरती कांग भुम्मी भार धरती नहीं से सकते कहती घिरिशर सिंद भार नहीं हो ही जस्महीं गरू एक परद्र हुई पापी का भार बहुत भलता है धर्ती मां व्यकुल हो गई है गाय का रूप बनाया प्रोते वे ब्रह्मा की सभा में गई ब्रह्मा ब deepest चलो शंकर जी के पास चलें शंकर जी के पास गई रामावतार मे कहा चलो चीरशागर की यात्रा करो देवता तुम बड़े भोगी हो तुम घरों से नहीं निकलते भगवान की यात्रा नहीं करते साधना नहीं करते तफश्या नहीं करते चलो चलो सब लोग चलो चीरशागर चलो सब देवताओं को लेकर रिश्यों के साथ धरती के साथ भग प्रश्चुक्ते नुपदस्थे समाहिता वाजाकरे जुर्वेत के पुर्शुक्त बंत्रों से नारण की बंदना की हरिवुम सास्रिदःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःः आजाकाश्वाणी भी ब्रमाजी सुना ब्रमाजी ने कि हम भूमिभारां करने आ रहे हैं अब शीक्रता से में उतार लेंगे और भूमिभारां करेंगे कहां उतार होगा वशुदेव ग्रहे साथा भगवान पुरुशाः परहा जनई श्यते तक प्रियार्थम संभवन तो सुरेश्ट्रियाः वशुदेव के घर में हमारा उतार होगा देव की वशुदेव से हम उतार लेंगे और मेरे जो अनन्त शका से सनांगी है ये उत्पन होंगे बड़े भीया बल्दाव के रूप में और मेरी जो आलहादिनी शक्ची है आदिशक्ची वो तो राधा के रूप में उतार लेंगे राधा भगवान की आप्मा है आदिशक्ची है वो राधा के रूप में उतार लेंगे और ये जितनी देवियां हैं ये ब्रज में चल करके ये सब गोपी के रूप में उतार लेंगे और देवतालोग गोप के रूप में आउतरित होने लेंगे बड़े-बड़े महत्मा भूले हम भी गोपी बनेंगे रामो प्रिशद में बढ़ना है दंड़क बन के बारा हजार महत्मा उन्होंने रामदी का रूप देखा दुर्वाद अलम दित्तर्म थरून आपके नेत्रम ऐसे भगवान के देखा तो उनके मन में हुआ कि हम भगवान के साथ नीला करें आलिंगन करें श्पर्ष करें भगवान ने कहा तो फिर तुम सब गोपी बनोगे दौपर में और गोपी बनकर के हमारे साथ नीला करोगे वो महत्मा सुतपा नाम के महरशी से सुनंद नाम अपके हां सुनंदा नाम की गोपी बने उगरतपा नाम के महत्मा ललिता नाम की गोपी बने जाबाली नाम के मह अधियों की रिचाइन बेद मंत्र बुले हम भी गोपी बने तो बेद मंत्र बेद रिचाइन भी गोफी बने गोभिर पायते यासा गोफी इंद्रियों से जो कर्ष्ण ब्रम को प्राप्ट करें उसका नाम गोफी है गोपी ममुक्ष जीव है गोभीरी पिवधि क्रश्ण रस्व में आशा गोपी इंद्रियों से क्रश्ण रस्का जो पान करेव गोपी गुपाय ते क्रश्णम निज विर्दे यासा गोपी भगवान को अपने विर्दे में छिपाई रहती इसलिए उसका नाम गोपी है गोप मुम्ख्ष जीवात्मा है अब शिद रिशिमुनी कोई कहता हम तो ब्रज में कदम बनेंगे बगवान हमारे उपर चड़ेंगे तो हम बड़ा आनग मिलेगा कोई गुलाम तो मोर बनेंगे बगवान कहेंगे मोर अपना बना लेंगे मोर हम बड़े प्रसंदों कोई बुलाम करील की कुझ बनेंगे भगवान श्याम शुंदर अपने पीतांबर लहराते विमारे निकट से निकलेंगे तो हम पनी कटीली जाडियों में उन्हें उरजा लेंगे वो जितना सुर जाएंगे हम उरज्यते चले जाएंगे अपने कोमल कांद कराम मुझों से जह हमें इस पर्ष करेंगे हमें सुखान भूती होगी ऐसे भाव लिये हैं संदगाओं केते भगवल उरव पर नित्य रहूं लटका अपनी बनमाला का फूल बना ले लहरें टकराती रहें जिससे वो पावन का लिंदी पूल बना ले इस पर्ष करेंगे तुम्हारे चरन वो पावन का दंब की मूल बना ले चरनों में लिपटे रहेंगे सदा अरे ब्रज राज हमें ब्रज धूल बना ले ब्रज की धूल बना ऐसे ही पूरा ब्रज आज देव लोग सिदलो की मात्मा उस ब्रज बे आगे और इधर भक्तो माराजी प्रशेन की भाई देवक और देवक की कन्या का नाम देवकी देवकी का विवा वशुदेव जी के साथ हुआ तश्याम्तु कर्षित छवुरी ही वशुदे वोग ठोद बाह देवक क्या सूर्या शार्धम्म नेश्यानी रत्मारवत्म व बहुत दान किया है विवक्रशेन ने दभी दैज में बहुत धंद आए 200 हांती दिए 200 रतों पो दिए, 200 दास दास यां दी रत्म दिए,वीदा किया तो उस समय अपनी बहन शे प् जा रहा था पति प्रहिनम कंशम अभाश्याह शरीरवातो अस्यास्तोस्टमों गरभो हन्ता म्याम भाश्य अबुधो जिस समय यह रत हाकता हुआ जा रहा था उसी समय आकाश्वाणी हुई अबुध कंश मुर्ग कंश अपनी जिस बहिन को इतने स्ने प्रवक्त भेजने जा रहा है इसका आठमा लाल तेरा काल हो जाएगा जब कंश के कानों में आवा जाई तो कूद पड़ा रत से भगिनी मन तुमा रध्धा खटगपानी कचेक ग्रही तो देवकी के बाल पकड़ लिए और मारने को उद्धित हुआ महराज बसुदे और बोले शलागनी गुणा सूरई लिरो भवान भोज अशस करहा शकत हम भगिनी मन्या तो इस्त्रिया मुझ द्वाह पर बढ़ी आप भोजबंस में बड़े अशश्वी हैं अपनी बहिन को भिवा क्या उसर पर क्यों मारना चाहते हो जिस ब्रत्यु के भैसे तुम देवकी को मारना चाहते हो क्या देवकी को मारने के बाद मारी मृत्यु ठल जाएगी मृत्यु जन्व वतांपीर देहेन सहजायते अध्यबाब शताम के बाद मृत्यु रवई प्राणि नाम धुरवाः जिस दिल मनुश्य का जन्व होता है उसी दिन उसकी ब्रत्यु की निश्यत हो जाती है आज कल्या बर्षवबाद मृत्यु तो आनी ही है कोई बचा नहीं नबचयो कोई बेद पुरान पढ़े नबचयो कोई सीश रखाय जटा नबचयो कोई बन में बास किये नबचयो कोई उंचे चुनाय अटा सपने समये संसार चला चल चार दिना को ठाट ठठा तुलसी तुमराम से नेह करो अशिर गेरत आवत काल घटा इसलिए कन्या की समान यह तुम्हारी है यह संसार स्वप्नवत है आत्मा अमर है शरीद नाजवान है एक शरीड से दूसरे शरीद में आत्मा जाया करती है मरनो पराम्तो इसलिए श्वप्न यथा पश्यत दे मीदर्शं मनु रथे ना विनिविष्ट चेतना दृस्ट शुत के बात काथि यह द्यान छोड़ो कर देव इसको मत्मा रो जय विस्विकार से कहा है लुड़क को उपदेशिवो ज्यान गांठते जाई प्वेला स्वेतन होता है सोमन साबुम खाई प्वेला कभी स्वेतन नहीं हो तो ऑज़े ने शरी दो मुरक करदेन चेत जो गुर वि लें दिरंद की सब्सक्रा अब तो इसने तलवार निका ली और चलपड़ा मारने के लिए मिए जब की को मारने के लिए दोडा तो मारा आज बशोड़ आज बले विगल है बशोड़ ने ने का मेरा बंद करód तो बशोड़ बशोड़ को आज देव की कहके कैसी बेंदी कैसा सिंदूर श्रंगार कहां अब साज कहां पति देव के जब प्राणों पर है तो फिर पत्नी को लाज कहां एरे दुष्ट तुम मेरा ही बद कर दे आज नव दम पतिका अनन्यानु राग ओलो कन कर दे उताओं के नेत्कों से सुगिरने लगे लेकिन प्रूर कंस्केर दे में क्रपा का कण नहीं पैदा हुआ समय बशुदेव बोले भीया देव की को क्यों मालना चाहेते हो बोले तुमने सुना नहीं इसका अधमालाल मेरा काल होगा कुमाराज बशुदेव बोले प्रदाय मृत्य बे पुत्रान मोचे क्रपणा मिमाम देवकी का अधमालाल हम तेरे आगे धर देंगे अधमा नहीं लोगे तो फिर आधो ही अरबन कर देंगे आएसी बात है चलो तुमारे महल तें छोण दें महल तें छोणाया समय बदला भग्तो मिया देवकी के पहला लालत बंद उहा माता ने उसका नाम रख लिया चीरती मान नाम रख लिया कीर्थि मन्तम प्रथम जम शुतम आनक दुन्दु भी अर्पयामाश कुछेर सोंग्रतागती भी उखला अब तो मता उसको उर्देशी चप्ताए है बशुदिव केते हैं लाउ लाउ देखी इस बालक को राक्षिस की भेट चड़ा मता रोती रही और आज मशुदिव भालक लिए जा रहे हैं और उस समय कंश के दर्बार में गये नीजे महरात कंश ये देव की का प्रथम पुत्र है कंश ने भालक लिया बड़ा सुंदर है सलोना है इस बालक से मारा कोई बैरतो है नहीं उसमें दया उत्पर नहीं पृतियात कुमारोयम नेश्मा दस्ति में भयम अस्तमाद और गर्भान मृत्यूर में वीता के लोत्त ये बालक तुम ले जाओ इस बालक से मारा कोई बैर नहीं है जब आठों आओ तब दे जाना महराज बालक लेकर चले और सोचते जा रहे हैं कब इसकी बुद्धि पलट जा कोई ठिकाना नहीं है चणे तुष्टा चणे रुष्टा तुष्टा रुष्टा चणे चणे अब व्यवस्थित चित्ता नाम प्रशादों पिभैं करा कोई चण भर में प्रसन हो जाए अधर देवर्शी नारत ने सोचा आप तो यह धर्मात्मा होने लगा यह दया जो धर्म कांग है यह बड़ा दयालू हो गया बालक शमा कर दिया चोन दिया अरे ऐसा ही इस धर्म बना रहा तो यह मारे नहीं बरेगा धर्मेन हन्यते ब्याधि जो धर्म करता है उसकी सब बा बादाएं हैं जो भागी की वेखाएं हैं यह धर्म करने से पलड़ जाती है हाथ की रेखाएं भी पलड़ जाती है धर्म कर्म करने से मंत्र महामन विशय व्याल के मेकत कथिन पुवंग भाल तो धर्म से सब बादाएं नश्ठ हो जाते हैं धर्मे नहनते व्याधि धर्मो रक्षती रक्षिता धर्म जिसकी रक्षा करता है धर्म उसकी रक्षा करता है और ये तो धर्मा तो जया जहां धर्म है वहीं भी जया है जहां अधर्म अधर्मी देखने में थोड़े दिन अच्छा लगता है बकरे की तरह जैसे बढ़िया बढ़िया खिलाया जाता है बाद तो अब तो यह पाप आत्मा कंश के हिर्दे में विकार बरें पाप बरें नारजी उल्टे तार बजाने पहुंच गए भीड़ा के वोले उल्टे बजा देंगे तार हम इसके जाकर के सीधे नहीं पजाएं थे इनकी वीड़ा के वीड़ी उल्टी भी बजती है नारजी पहुंचे और जाकर के बोले कि बालक क्यों आपस कर दिया तुम मुले महाराज हमारे बहर तो आठमे लाल से है बोले देखो एक अबल का पुष्प है इसमें आठ गल हमता कौन प्रदा में को नस्तम है मुले महाराज हमें सभी प्रदम है सभी अस्तम है आठ रेखाएं कीचि अधी प्रत्थि पर रेखाएं कीचि फिर कहा ये हमको बतलाऊ इसमें है पहली रेक कौन अस्तम है कौन ये समझार उस गोल दाइरे को निहार राक्षस बोलाई है को समगे जितनी भी हैं सब पहली हैं और जितनी भी हैं सब अस्तम है सभी प्रदम सभी अस्तम कोई भी तुम्हें मार देगा एज़ा केकर चले गए नारुखी कंश की बाद जच गई भूले ठीक कह गए नारुखी बुलाओ देव की बस्तियों को बालक समेथ बुलाया छिन लिया बालक और पांसान सिला पर पटक दिया समाप पड़ दानवता क इतिहास में कालिमा में एक प्रूर प्रस्थत हो गया चारो अरत्रा इमाम तब कंश ने देव की बस्तियों को हाथ में तकड़ी पैर में बेड़ी गले में तौक डालकर लवग बंदनों में बांग कर कारा ग्रह में डाल दिया उग्रशेनम चभितरम यदुभोजान दिका दिपंगे दुबंच के सम्राठ महराज उग्रशेन अपने बूले पिता का मुकट उतार कर सलमें रख लिया पिता ने समझाया जाता भी ऐसा नहीं करो तो पिता से मुकट छीन लिया और उनको कारक रहे में डाल दिया और स्वेम सम्राठ बंबेट बुनाया अशुर देत् यत्रेत दुजागा वह बेदा वर्नाश्रमा क्रियाह तम तम जन पदम्यात संदी पयत अब रश्याता जाओ ब्रामुन का बद करो गुम्मू का बद करो अधर्म फैलाओ ये करिश ने आदेश देदिया देश्प्यों को ये दुबंशियों को ढूल ढूल कर मारो और उसम अध्याजारा तंक शागा मिया देवकी के धुती पुत्र को उसने कारागार में मारा तरती चतुर्थ पंचम खस्टम छे बाल को कर संदार किया तो शब्तमों वैश्रमंधाम या मनंतम प्रचक्षते गर्भव भूव देवक्याह हर्षशो कदवर्धना शाप्य बार तुर कि मिया का हर्षो बढ़ाने वाला सात्मा घर्भ स्वें सेस्नांग मिया के गर्व में आया है। आज सिशनांग जब गर में आये तो भगवान ने योगमाया को मुलाया का हे माया हे योगमाया गच्छ देवी ब्रजम भद्रे गोप गोपा भिलन त्रतम रोहिनी वशुदे वश्य हार्यास्ति नंद गोगुले हे देवी तुम भद्रज चली जाओ और महाराज वशुदेवजी की एक दूसरी पतने रोहिनी कंस के भैसे नंद बाबा के भोन में निमास करती है मैया देवकी का गर्ब खिंच करके माता रोहिनी के उदर में पहुंचा दो हे योग माया जब तुम ऐसा करोगी तो इस्थान इस्थान पर तुमारी स्थापनाएं होंगी तुमारे नाम होंगे दुरगा, भद्रकाली, विजया, बैश्नमी, कुमुदा, चंडिका, कृष्णा, माया, नाराइणी, ईशानी, शारदा, अंबिका, जालिपा, ज्वाला, चंडि, मनसा, चिंच पूर्णी, पूर्णा, बिंदवासिनी अनेक नामों से भक्त तुमारी पुझा करेंगे योग माया देवी ने वैशाही किया, मिया देव की का गर्ब खीच करके, मातारुणी के उदर में पूचा दिया जहां भादों के सुक्ल पक्ष की छट को माराश्री बल्लाम भगवान का उतार हुआ, बलो बलदावु भहिया की जे आज निंद बावा ने तो इस्व मनाया बल्दावु भीया का और कंश ने जब देखा गर्ब अंतर द्यान हो गया तो उसे बहुत भैव हुआ, अब तो पहरा बड़ा परबल करा दिया और प्रिप्व दिकारा ग्रहएका निरिक्षण करने जाता है ब्यास भगवान लिखते हैं युली आप सुन Hindu है, जन पंचा भिवर्य, सद्राद्व, जन्पंचाध्याई रासपंचाध्याई तो यह जन्पंचाध्याई की कथा है अब तो ततो जगन्मंगलमचुतांसम समाहितम सूरशुतेन देवी सरवात्मकमात्म भूतम काश्ठा यठान्दक्रम्मनस्ता काश्ठा ततो जगन्मंगलमचुतांसम विश्व का क्लियन के लिए भगवान उतारने आजे भगवान किसी एक जाधि के लिए ने भगवान को जाती में नहीं बांदा जा सकता यह नहीं का जा सकता उस जाती के भगवान सब में हैं सबके हैं उन्हें जाती में बांदना ज्यांता है वो जाती के बंदन में नहीं बंदते किसी देश के बंदन में भी नहीं बंदते किसी संपरदाय में भी नहीं बंधते वो सबके हैं सारभौम हैं भगवानकृष्ण भगवानगाम विश्व मानवों में सबके हैं भगवानगाम और भगवानकृष्ण सबी को प्यारे हैं हिंदूओं के प्यारे तो हैं ही मुसल्मानों के भी प्यारे है अब ये कुछ दिनों से जादा भ्य hyvin चला है पहले बहुत मुसल्मान ख्रशन भक्त होते रहे है हैं चंद्र की और रस्खान रस्खान महाराज ये कोटि के ये कल धवत के धामों करील के कुंजन उपर वारों आठों सिर्धी नवों निदिके सुकनंद के गाये चराये वितार यालग पुटी ये रूकामरिया पर राजती हूँ फुर्गो में वारों ऐसे महाराज वो कृष्ण भगत्त हैं एक मुगल रानी थी दूर जहां अगरा से दिली जा रही थी अगरा से दिली जा रही थी उसमें मार्क में ब्रंदावन में साही Bप कषिबर में सख्यों के साथ सोने लगी तो उसमें सपनें घंशाम आ जब गंशाम आई तो उसमें संदर इतने सलोने नूर जहां सबना देखते हुई जब उसकी निस नेद ठूटी तो रोने लगी बिना दाम की विकानी सुनो दिल जानी मेरे दिल की कहानी विकानी बदणामी हूँ सहूंगी मैं देव पूजा ठानी नमाज हूँ घुलानी तजे कलमा कुरान सारे अनन गहूंगी मैं सावरों सलोनों सिर्टाज दिये कुल्लेदार ताके निहदा घमे निदाग भै दहूंगी मैं नंद के कुमार कुरबान तेरी सूरत पै ओ तो मुगलानी पै हिंदुवानी भै रहूंगी के तुल्सी माला ले लि आःः शर्णम स्री कृष्णा सरणम मनद यपने लोगी ऐसे अंगरेट भी बख्मान कृष्ण के भाग्पा है अंतर्रास्ति कृष्ण संस्थान है कि इस चुम इसकोन सन्स्थाबनी होई हो ह्रे रामा AO RA MA RA MA RA RA Kर手ण KRIŚ्न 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 KRIŚŠN HARE RE । तो वह अपना देशन यहां आ गे है विदेश इंगलेंड अच्छान देशों से और पने घर से आन यहां पात देश हो एकर आ मुने प्रणाम करते हैं जो घर छोड़ करके आओं हैं और कथास ने वो प्रणम में हैं इसलिए भगवान का भजन करें विश्व कल्यान के लिए भगवान का उथार तो जगनमंगलमत चुतांसम आज माराथ बसुदेव की आत्मा से मैया देवकी के गर्भ में पधारे हैं य जादिनते हरी गरभ हैं आए गरभ में आने की बात करते हैं वो भक्त लोग कहते हैं मावतार अस्तिमी नहीं मनाएंगे हम तो जन्म अस्तिमी मनाएंगे हम तुमें मनुसी के रूप में अपना सखा अपना सब मानेंगे तो इस परकार से तो आज भगवान विश्व का कल्य करने के लिए मिया के गर्व में हैं तो उस समय आज मिया देव की ऐसे लग रही है भोजेंजर गेहक निशिखे वुरुद्धा सरसुती ग्यान खली अथासती जैसे सरसुती किसी खल के पास पहुंच गई हो कंज के काराग्री में है न लेकिन फिर भी प्रकास तो है ही प्रभ सबूता नितराम न रेदे भोजेंद्र के ग्रिशिखे वुरुद्धा सरसुती ग्यान खली अथासती और ऐसे समय में भक्तो आग जैसे प्राची दिशा में चंद्रमा मुद्ध होता है ऐसे भगवान मता के उदर में शुभायवान हो रहे हैं प्रकास मुक्पर कंश ने इतना प्रकास दिश्टी की मुक्पर कभी नहीं था